नमस्कार दोस्तो माइनेम इजर्विन और आप देख रहे हैं टेक सपोर्ट इन हिंदी यूट्यूब चैनल तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बताऊं दो कि अगर आपके पास सब्सक्राइब करते हैं तो दोस्तों इसे आपको सब्सक्राइब पर लेना चाहिए क्योंकि हम इसमें आप सब लोगों के लिए सब्सक्राइब करते हैं तो दोस्तों इन दोनों को क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं तो दोस्तों चलिए सीख लगए किस तरह से हम सब्सक्राइब के नेट वैंकिंग सर्विस को यूज करते हैं और किसी को भी पैसे ट्रांटर करते हैं तो दोस्तों यहां पर मैं खुल लेता हूं गूगल अन्दैन ओनलाइन एसबी आई ठीक है यहां से ओपन मैं कर लेता हूं यहां पर देख लिए लिंक आगया है तो यहां से हम लाइन हो लेते हैं और यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर पर्सनल बैंकिंग है उसके बदिया है और देखे हैं यहां फिर लोग इन है और यहां से मैं लोग इन हो तक है और फ्रेंड्स आप देखें यहाँ पर आपका परस्नल बैंकिंग आ गया है यहाँ पर उसके पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर पूछ रहा है यूजर नेम यहाँ पर फील करने रहा हूं कि अम्हाँ दस्टों तो इसलियर अईडी और पासब opposition को यहां पर मैंने ब्लर करेंकिंग रहोगे हैं सिहकुरिटी रिजर्ल के वजन से लिए यहाँ अधि अजला कि देख सकते हो मैं यहाँ यहाँ पर जड़न हो चुका हो इस अंकाउंट में तो आप यहां पर updates pop यहां पर my account payment build transfer तो यहां पर मुझान ज़एंट्र रखनाए तो यहां पर मुझकोः यहां पर देख सकते हो विडिन SBI और आउटसाइट SBI यानि कि यहां पर SBI के अंदर यानि कि SBI के अंदर यानि कि SBI के अधर इस अफसर करेंगे तो यहां पर यहां पर देखिए दोस्तों यहां पर मानले कि अगर हमें SBI के अंदर यहां के पैसे अगर ट्रांसफर करना हो तो मैं देखिए यहां पर तो दोस्तों देखिए यहां पर दिया हुआ है Interbank Beneficiary तो यहां पर देखिए यहां पर मैं क्लिक कर लेता हूं उसके बाद दोस्तों यहां पर दिखिए आपको मिलेंगे IMPS Statebank Group RTGS NEFT तो यहां पर मुझको दिखिए यहां पर मैंने यहां पर NEFT को यहां से मैंने सेलेक्ट कर लिया तो यहां से मैंने अनिफ्ट को सेलेक्ट कर लिया इसके बाद यहां से प्रॉसीड फिर उसके बाद देखिए दोस्तों यहां पर आता है अनिफ्ट को हमें यहां पर पैसे ट्रांसफर करने है उसके बाद देखिए दोस्तों यहां पर पूछ रहा है आपसे प्रॉफाइल पास्वर्ड ठीक है तो यहां पर आपको प्रॉफाइल पास्वर्ड एंडन सब्विट पर क्लिक करना है ठीक है तो यहां पर मैंने और यहां पर जैसा कि आप देच रखते हो मैनेज इंटर बैंक बेनिफिसरी तुक है मैनेज इंटर बैंक बेनिफिसरी नहीं अपर आ चुगा है तो दोस्तों देखिए यहां पर मैं आपको थोड़ा बढ़ा करके दखाता हूँ यहां पर देखिए यहां पर आपको दिया हुआ है नेम तो जिस वेक्ति को आपको पैसे ट्रांसफर करना है यहां पर इसका नाम आपको किल कर देना है उसके बाद यहां पर अकाउंट नमबर यहां पर यहां पर अकाउंट नमबर यालिक जो आप यहां पर यहां पर अकाउ ये वाला आनहे ये वाला है और ये यहां पर तेनों को में एड्रेस पिल करते लिए उसके बात देखी यहां पर इंटर बैंक ट्रांसफ़र लिमिट नहीं अर्म कितना और आप सब्सक्राइबुलास एस बंग बना दिः यल जाती है यहां पर यहां जारीकि उससे ज्यादा वह बेक्ती ट्रांसफर करीं नहीं पाईगा . अब दिखें यहां पर आइफसीकोड चैसे प्लिक करते हैं तो कि यहां पर आपसेकachesफसी कोड यहां से आपसे माँगे गा तो दोस्तों आपके bank passbook पर ifsc code बढ़ी ही आसाने से मिल जाएगा तो इसको यहां से ifsc code आपड़ा सकते हैं उसके बाद यहां पर रिजिस्टर मोबाइल नमबर ठीक है फिर i accept करने के बाद यहां पर देख सकते हैं आप i accept करने के बाद करने के बाद यहां पर सब्मिट कर देते हैं तो इस तरह से आप यहां पर इसको सब्मिट कर सकते हैं तो सब्मिट करने के बाद दोस्तों सब्मिट करने के बाद यह 24 गंटे का समय लेगा 24 गंटे बाद यह ब्रांच पर यह वहां पर अप्लिकेशन होगा अप्लिकेशन होने किस तरह से आपको जब आप ट्रांसफर करेंगे तो किस तरह से आपको अब सलाएगा मैं बताता हो तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर आप आप एड़ेंगे तो जिस तरह लिए prze弦 में है तो यहां से आप यहां से उसको यहां से सिंपरी क्या करेंगे आपको यहां से जिसके इमाउंट यहां पर आपको डालनी है तो माननी कि यहां पर मैं इमाउंट डालने रहा हूं फिर किस परपर से इसमें यहां पर मैं डालना हूं यहां पर यानि कि मैं जमा कर रहा हूं य और जो beneficiary आपने यहां पर add की ली थे तो यहां पर डाल लेते हैं तो यहां पर देखें मैं यहां पर account number यहां से select कर लेता हूँ simply और यहां से accept by click कर लेता हूँ तो i accept store यहां पर submit button पर मैं click कर देता हूँ यहां पर देखें यहां पर यहां पर outside SDI beneficiary तो यहां पर आप यह confirm करने को बोल रहा है तो यहां से मैं इसको confirm कर देता हूँ फिर यहां से मैं okay कर दे रहा हूँ फिर यहां से मुझे high security password पूछ रहा है तो high security password के लिए high security password दोस्तों आपके mobile पर one time password के रूप में आएगा तो आप one time password mobile से अब इंटर कर दीजिए निचे मैं यहां पर इंटर कर दे रहा हूँ तो यहां पर confirm पर करने के बाद देखें दोस्तों यहां पर यहां पर payment हो गया मेरा यहां पर payment हो चुगा है तो इसके बाद हम यहां पर क्या करेंगे इसको अप पृंट ले सकते हो तो दोस्तों आप मैं इस तरह से देखा कि किस तरह से आप Net Banking यह द्वारा किस तरह से आपशी को भी पैसे ट्रॉंपरा कर सकते है इस तरीके से तो द आपको कोई लिक्ट आती है तो आप हमें comment में लिख सकते हैं तो आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें शियर जरूर करें और दोस्तों इसे subscribe करना ना भूनें तो दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद यदि आपने हमारी सेनल को सब्सक्राइब पर ले हैं तो आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद ये हीं ये बारत